Hi everyone, नमस्कार, welcome back to my channel Haridwar family vlogs. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, बहुत अच्छे होंगे। सुबह का टाइम है और यहाँ मैं ब्रेकफास्ट और लंच बनाने की तैयारी कर रही हूँ। दोनों एक साथ ही बनते हैं। तो सरसों का तेल लिया है और अच्छे से गर्म होने के बाद फिर मैंने उसमें एक चम्मच मेथी दाना और चॉपर से चॉप कर लिया है। एक प्याज थी मीडियम साइज़ की, थोड़ा सा लहसुन, तो ये सब चॉप कर लिया है, ये डाल लिया है। और यहाँ मैं बनाने वाली हूँ जो कद्दू होता है, एक तो पक्के वाला कद्दू होता है, जो हरे वाला कद्दू होता है जिसमें बीज भी नहीं होते, मतलब कचिया कद्दू हम तो बोलते हैं उसको, तो वो मैं यहाँ पे बना रही हूँ। तो देखिए प्याज गोल्डन हो गई है, कलर चेंज हो गया है। अब मैं इसमें डाल दूँगी सूखे मसाले। मैं सूखे मसाले डाल दूँगी एक चम्मच धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। और थोड़ा सा शॉर्ट में ही मैं दिखा रही हूँ क्योंकि जो कद्दू की रेसिपी है चैनल पे पहले डाली हुई है, लेकिन आज ये हरे वाला कद्दू था तो मैंने सोचा चलिए थोड़ा सा जो है रिकॉर्ड कर लेती हूँ। और बस कद्दू डाल दिया है, देख सकते हैं आप बीज भी मैंने इसमें नहीं निकाले हैं इसके, क्योंकि इसमें बीज थे ही नहीं। और अच्छे से इसको मैंने मसाले में मिक्स कर दिया है, नमक डाल दिया है टेस्ट के हिसाब से। और देखिए थोड़ा सा मैंने इसमें पानी डाला है क्योंकि एकदम से जो इसकी लिड लगेगी और फिर आँच होगी तो मुझे लगता है कहीं नीचे से ये लग ना जाए, हल्का सा मसाला भी अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो एक घूंट मैंने इसमें पानी डाल दिया है। और बस अब इसमें तीन से चार सीटी मैं लगवाऊंगी और तब तक अपना जो है आटा तैयार कर लूँगी। आटा लिया है नॉर्मल और इसमें मैंने एक चम्मच के करीब डाल दी है कसूरी मेथी, थोड़ी सी अजवाइन और टेस्ट के हिसाब से नमक डाला है। थोड़ा ही नमक डाला है क्योंकि सब्जी के साथ जो है पराठे बनने वाले हैं। तो अगर ऐसे बनाते हैं अचार से तो ये पराठे अचार से बहुत अच्छे लगते हैं। तो नमक थोड़ा सा ज़्यादा डालने, मैंने कम ही डाला है। और गुनगुने पानी से मैं ये आटा तैयार करूँगी। केतली में कर लिया है गर्म पानी। तो सर्दी में ज़्यादातर जो आटा बनाती हूँ थोड़ा सा गुनगुना पानी ही लेती हूँ, ठंडे पानी से अच्छा नहीं बनता। और बस थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मैं आटा तैयार कर लूँगी। और यहाँ पे आपको धुआं धुआं सा दिखाई दे रहा होगा तो वो कुकर की सीटी आ रही है, तो उसका जो है मॉइस्चर हो रहा है। तो देखिए आटा भी बन गया। तब तक कुकर का जो है प्रेशर डाउन होगा, तब तक आटा रेस्ट हो जाएगा और फिर पराठे बनेंगे। सुबह का टाइम है और बहुत जल्दी जल्दी करना पड़ता है। तो देखिए सर्दी में मेथी के पराठे बहुत अच्छे लगते हैं, चाहे वो कसूरी मेथी हो और चाहे वो फ्रेश मेथी हो। तो फ्रेश तो थी नहीं, मैंने थोड़ी सी कसूरी ही डाल ली है। और यहाँ देखिए चार सीटी मैंने इसमें लगवाई हैं और अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच भर के अमचूर पाउडर। अमचूर मीठा, खट्टा मीठा, मतलब कुछ भी मैंने इसमें पहले ऐड नहीं किया था।
खटाई पहले डाल देते हैं तो फिर इसमें गलने में थोड़ी सी दिक्कत होती है, लेट गलती है चीज़ अगर अमचूर हम पहले डाल देते हैं तो बाद में मैंने ऐड किया है और आधा चम्मच यहाँ पे गरम मसाला डाल दिया है। और अभी देखिए खट्टा मीठा कद्दू बनाना है तो थोड़ा सा मैंने इसमें गुड़ डाल दिया है। गुड़ की जगह आप चाहे तो चीनी डाल लें या फिर शक्कर डाल लें, तो मैंने गुड़ की छोटी छोटी इसमें डली डाल दी है। खट्टा मीठा कद्दू अच्छा लगता है, ना ही ज़्यादा खट्टा और ना ही ज़्यादा मीठा, तो दोनों ही टेस्ट बराबर होने चाहिए। और देखिए इसको मैं यहाँ पे अब भून रही हूँ। और आज आपको वीडियो में थोड़ी सी आवाज़ आ सकती है तो सॉरी, मैंने जो वॉइस ओवर किया है वीडियो का आज ही किया है और थोड़ा सा धूप में बैठ गई थी तो वहाँ पे किया है, तो बाहर से आवाज़ आ रही है। तो देखिए कद्दू अच्छे से पक गया है, बहुत अच्छे से इसको भून लिया है। तो कद्दू की सब्ज़ी तो खट्टी मीठी हो गई है तैयार। अब मैं बनाने लगी हूँ यहाँ पे पराठे, क्योंकि इनको जाना है ऑफिस तो ये लेट हो रहे हैं, तो बहुत जल्दी जल्दी मैं कर रही हूँ सुबह के टाइम। बच्चे अभी उठे भी नहीं हैं तो सर्दी में ऐसा ही होता है, पापा हैं नहीं तो बस इनके लिए जल्दी ही करना पड़ता है। तो देखिए सिंपल पराठे बना रही हूँ और ये कसूरी मेथी अजवाइन के पराठे बहुत ही अच्छे रहते हैं। कसूरी मेथी का फ्लेवर अच्छा होता है और अजवाइन का तो फ्लेवर भी अच्छा होता है और थोड़ा सा पचने में भी सही रहते हैं, गैस वगैरह नहीं होती, जैसे एसिडिटी वगैरह हो जाती है पराठे खाने से तो उसमें भी आराम मिलता है। तो देखिए पराठे अच्छे से दबा दबा कर क्रिस्पी से मैं सेक लूँगी। तो बस इनका लंच पैक मैंने कर दिया है और ये जा रहे हैं ऑफिस। और बच्चे, श्रेय तो उठ गया है लेकिन अंश अभी नहीं उठा। और अब मौसम देखिए, इस टाइम कोहरा बहुत ही थोड़ा सा रह गया है, लेकिन आज कोहरा बहुत ज़्यादा था सुबह के टाइम जब मैं उठी थी।
Hi everyone, good morning. कैसे हैं आप सब? सुबह का टाइम है, सवा नौ बजे निकले हैं ये और अब साढ़े नौ का टाइम है, तो ये तो ऑफिस जा चुके हैं। और ये देखिए, ये मेरा छोटा बाबू जो है अभी नहीं उठा है। अंश बाबू अभी यहीं पे है, बिस्तर में ही सोया हुआ है। उसे कुछ नहीं पता कि पापा गए नहीं गए। रोज़ इसका ऐसे ही चलता है, बहुत लेट सोता है रात में, साढ़े ग्यारह बारह से पहले बिल्कुल नहीं सोता और सुबह उठता नहीं है। तो देखिए स्कूल जाने के बगैर ना बच्चों की हालत ख़राब हो गई है बिल्कुल, मतलब आदत इतनी ख़राब हो चुकी, उठना जागना सोना कोई टाइम नहीं रहा।
तो ऐसा चल रहा है, श्रेय उठ जाता है, श्रेय अपने पापा से पहले उठ जाता है, जब इसके पापा नहाते हैं तो ये उस टाइम तक उठ जाता है। तो ये तो उठ गया है और मैं भी लेट ही उठ रही हूँ आजकल, थोड़ा सा जो है रूटीन मेरा भी चेंज चल रहा है। एक तो पापा नहीं है घर पे, बड़े घर पे नहीं होते हैं ना, तो थोड़ा सा होता ही है इस तरह। तो मेरा ही लेट हो रहा है, मैंने बहुत ही मुश्किल से इनको लंच बना के दिया है टाइम तक। और खाना पीना मेरा भी अभी ब्रेकफास्ट नहीं हुआ है, ना ही बच्चों का हुआ है, बस ये चले गए हैं। और मैंने आधा कप चाय ली थी, वो भी किचन में ही बहुत जल्दी जल्दी, क्योंकि पूजा करने के बाद फिर बस इनके जो है सब्जी वब्जी बनाने का टाइम हो जाता है, लंच लेके जाते हैं, तो इसलिए मुझे थोड़ा सा जल्दी जल्दी करना पड़ता है। और बस अब अंश को उठाऊंगी और फिर हम तीनों का माँ बेटा का खाना पीना होगा। तो ऐसे हमारा आजकल का रूटीन चल रहा है। और जो है सुबह अब लेट खाएंगे, करीब साढ़े दस तक खाना पीना होगा, साढ़े दस ग्यारह भी बज जाते हैं कभी कभी, तो एक बार ही हो जाता है। और फिर लंच में हल्का फुल्का कभी मन किया तो बना लिया और नहीं मन किया तो ऐसे भी चल जाता है। चाय वगैरह दूध ले लेते हैं बच्चे, फ्रूट वगैरह, तो बस उससे भी काम चल जाता है। और बस ऐसे ही चलता है। अब अच्छे से खाना पीना इसलिए बनाना पड़ता है सब्जी वब्जी, क्योंकि ये लेके जाते हैं। और जिस दिन संडे वगैरह है तो फिर तो काम चल जाता है, फिर तो लंच में ही होता है, सुबह ब्रेकफास्ट नहीं होता। तो आजकल का जो हमारा रूटीन है ये इस तरह से चल रहा है। और जो आज दिखा रही हूँ अपना असली रूप, ये देखिए मेरा असली रूप ये है। सर्दी में पूरी सर्दी मैं अपना जो है सर इस तरह कवर किए बिना बिल्कुल भी नहीं रह सकती। ये स्कार्फ रखती हूँ मैं शनील वाले, सॉफ्ट वाले हैं। और जो वूलन वाली कैप होती है ना, मुझसे बिल्कुल भी यहाँ पे खुजली हो जाती है, यूज़ नहीं करी जाती, बिल्कुल नहीं मैं ओढ़ सकती, अपने सिर पे रख सकती, फिर खुजली होने लगती है, बालों में भी खुजली होने लगती है और यहाँ पे फोरहेड पे पूरे पे जो है एलर्जी के दाने दाने हो जाते हैं। तो ये मेरे दो स्कार्फ हैं, इनको मैं हमेशा रखती हूँ। और पूरी सर्दी ये मैं रात में भी बांध के सोती हूँ और दिन में भी एक धुलता है एक बांधा जाता है। तो इस तरह से मैं जो है स्कार्फ में रहती हूँ पूरा दिन। अभी तक मैंने नहीं दिखाया था क्योंकि अभी इतनी सर्दी नहीं हो रही थी और अभी तीन चार दिनों से ही सर्दी शुरू हुई है। अगर मैं इसको उतार दूँ या सुबह नहा धोकर, जैसे सुबह मेरा नहाना जल्दी हो जाता है, नहाना धोना कब का हो गया, उसके बाद ही मैं किचन का काम करती हूँ। चलिए बातें सुबह सुबह मैं लेके बैठ गई और आज जो है मैंने अपना असली रूप दिखा दिया, जो मेरा पूरी जो है सर्दी रहने वाला है जब तक ज़्यादा सर्दी होती है। पूरा दिन कवर करके रखती हूँ, थोड़ी बहुत देर के लिए निकालती हूँ, कंघी वंघी करती हूँ। और कंघी भी जो है आ, सर्दी में मैं बहुत कम करती हूँ, इसी हालत से कि फिर मेरा सर खुलेगा और मेरे सर में ना खुलते ही एकदम जैसे ठंड सी घुसेगी और सर में दर्द शुरू हो जाएगा। तो मेरा सर बहुत ही नाजुक है, ये बीमारी समझ लीजिए या कुछ भी समझ लीजिए, तो मुझे ये कवर करके रखना पड़ता है। आप आदत डाल लीजिए, अब बहुत ज़्यादा आपको इसी तरह से मैं मिलने वाली हूँ। और शॉल लेने की मुझे पहले से ही आदत है, तो शॉल मैं ज़रूर लेती हूँ, शॉल के बिना मुझे अच्छा नहीं लगता।
तो कभी कभी घर में रह लेती हूँ ऐसे, जैसे कुर्ती वुर्ती डाली है तो रह भी लेती हूँ, लेकिन सुबह शाम तो मैं शॉल में रहती हूँ। सुबह नहाई थी, देखिए स्वेटर भी पहना हुआ है, शॉल भी लिया हुआ है और स्कार्फ भी। स्कार्फ मेरा बहुत पतला है, ये बहुत मोटा नहीं है, बहुत ही पतला सा है और वैसे भी कितने साल पुराने हैं, करीब सात आठ साल पुराने मेरे स्कार्फ है, लेकिन इनको मैं छोड़ती नहीं हूँ, मुझे इस तरह के अब मिल ही नहीं रहे हैं कहीं भी। तो चलिए अब मैं किचन में चलती हूँ, फिर से इस शैतान को उठा देती हूँ। देखिए ये शैतान बेटा मेरा, तो इसको उठाती हूँ, बहुत मुश्किल होता है इसको उठाना, माँ बेटा दोनों मिलके उठाएंगे, मैं और श्रेय। <laughs> और फिर इनके लिए भी गर्मा गर्म पराठे बना देती हूँ और फिर खुद भी मैं ब्रेकफास्ट करूँगी इनके बाद। चलिए फिर जैसे भी होगा आज आपके साथ अपना पूरा routine शेयर करूँगी। सो चलिए चलते हैं किचन में, भूख लगी है।
देखिए बच्चों की प्लेट लगा दी है, सब्जी अच्छे से गर्म कर दी है। और जो इससे पहले वीडियो में आपने मूंग की दाल का हलवा की रेसिपी देखी थी, तो हलवा भी गर्म कर दिया है और गाजर मूली वाला अचार है। और ये कच्चे वाला कद्दू की सब्ज़ी, हरे वाले कद्दू की सब्ज़ी बहुत टेस्टी लगती है। और देखिए हलवा फिर से गर्म करने के बाद इतना अच्छा हो रहा है, बहुत ही टेस्टी हलवा बना था ये मूंग की दाल वाला। तो एक बार आप ट्राई करके ज़रूर देखना। और खाना पीना होने के बाद, किचन का काम करने के बाद अब मैं लग गई हूँ थोड़ा सा डस्टिंग पे। और हालत देखिए आप, आप भी बोलेंगे डस्टिंग कर रही है और बेड की हालत क्या है। तो ये धुले हुए कपड़े पड़े हैं, कुछ फोल्ड करके रख दिए हैं, कुछ कपड़े प्रेस करके रख दिए हैं, तो सब ऐसे ही पड़ा है। प्रेस भी हुए रखे हैं कल के कपड़े, तो कल टाइम नहीं लगा था और कुछ सर्दी में ना मन भी नहीं करता है ज़्यादा काम करने का। तो बस आज मैंने सोचा आज तो मुझे करना ही पड़ेगा, क्योंकि बेड बहुत गंदा लग रहा था इस तरह से भरा हुआ पूरा। हैंगर वगैरह पड़े हैं क्योंकि सर्दी है और कपड़े बहुत ज़्यादा धुलते हैं। तो बस यहाँ सारे फोल्ड हुए कपड़े रखे हैं, कुछ थोड़े बहुत ऐसे भी रखे हैं। तो सबसे पहले तो मैंने डस्टिंग कर दी है थोड़ी सी। सर्दी में इतनी धूल तो आती नहीं है, तो अब डेली डस्टिंग नहीं कर रही हूँ, दो तीन दिन छोड़ के भी चल जाता है, क्योंकि धूप ही नहीं निकल रही तो धूल कहाँ से आएगी, तो सब ठीक ही रहता है। लेकिन फिर भी अच्छे से आज थोड़ा सा मैं कपड़ा सारे घर में लगा दूँगी। और बस जिस दिन मुझे आलस होता है तो फिर पूरा दिन ऐसे ही निकल जाता है आलस में ही। तो आज मैंने पहले से ही <laughs> सुबह से ही फुर्ती बना के रखी है कि आज तो मुझे ये करना ही है। देखिए कितने सारे कपड़े प्रेस किए हुए रखे हैं और ये सारे कपड़े मेरे ऐसे ही पड़े हुए हैं। तो इनमें एक सूट जो मैंने अभी फ़ोल्ड किया, ये मैंने कब सिलवाया था कि आपको बता भी नहीं सकती, और ये मैं प्रेस के लिए डालती हूँ।
तो इधर से उधर ऐसे ही पड़ा हुआ है। तो ये पटियाला बनवाया था मैंने और अभी तक मैंने इसको डाल के भी नहीं देखा, ऐसे ही रखा हुआ है। अब तो सर्दी भी इतनी आ गई और सिलवाया था अभी पहले ही, लेकिन प्रेस के लिए मैंने निकाल के रखा था, लेकिन अभी भी इसका टाइम नहीं लगा तो ऐसे ही पड़ा था। तो बस इसको भी फोल्ड करके रख दूँगी और सोच रही हूँ आज प्रेस का काम कंप्लीट कर लूँ। तो ये सब तो प्रेस के ही कपड़े रखे हैं और कुछ फोल्ड हुए रखे हैं जिन पे प्रेस नहीं चाहिए। सारे कपड़े मैं संगवा देती हूँ, जहाँ लगने हैं उनकी जगह पे इनको लगा देती हूँ और फिर मिलती हूँ आपसे, क्योंकि काम सारा कंप्लीट हो ही चुका है। और यहाँ देखिए रूम भी कंप्लीट हो गए हैं, डस्टिंग हो गई है और मेरी किचन भी आप देख सकते हैं। दूध भी गर्म कर दिया है, मतलब उबाल के रख दिया है जैसे नॉर्मल दूध लेते हैं तो वो भी हो गया है। और किचन बिल्कुल एकदम क्लीन है, आप देख सकते हैं। तो सारा काम मेरा कंप्लीट हो चुका है। अब फिर कुछ ना कुछ काम तो लगे ही रहते हैं, तो अब मैं थोड़ा सा दूसरा काम देखूँगी। और अब मैं आपसे कुछ देर बाद मिल रही हूँ, काफ़ी टाइम हो गया है। उसके बीच में मैंने कपड़े सुखाए, मशीन लगा के रखी थी और अब तो लगभग तीन बज रहे हैं। अब मैं ऊपर आ गई हूँ थोड़ी देर के लिए छत पे। कपड़े तो सूखी गए हैं और एक जो बैच है मशीन में अभी पड़ा हुआ है वो मैंने अभी निकाला नहीं है, वो देर से ही डाला था, वूलन कपड़े पड़े हुए हैं। और यहाँ मैं लहसुन छील रही हूँ। लहसुन रखा हुआ था तो वो लहसुन थोड़ा सा मोटे वाला जो आजकल आ रहा है ना, सर्दियों में आता है, तो वो कुछ ज़्यादा ही फ्रेश होता है, कचिया वाला होता है, तो वो ख़राब होने लगता है। तो उसको मैं यहाँ छील के फ्रिज में स्टोर करके रखूँगी। मुझे लग रहा था कि ये ख़राब होने लगा है, गलने से लगता है, तो बस उसी को मैं यहाँ लेके बैठी हूँ। दो तीन दिन से सोच रही थी लेकिन धूप नहीं निकल रही थी, तो आज धूप निकली है, मैं धूप में आ गई हूँ थोड़ी देर के लिए। और धूप इतनी ज़्यादा नहीं है, बहुत ही हल्की सी धूप है, इतनी ज़्यादा नहीं है कि तेज़ सी लगे। और सर्दियों में तेज़ सी धूप हो तो उसमें बैठने में बहुत मन लगता है, लेकिन यहाँ हवा चल रही थी। और यहाँ देखिए साइड में नीचे प्लॉट है और प्लॉट में अंकल जी ने जो है सब्जी लगा के रखी है। गोभी के फूल आप देख सकते हैं, बहुत अच्छे लग रहे हैं। देखिए ये वाइट वाइट जो नज़र आ रहे हैं ये गोभी है। थोड़ा सा जूम करके नहीं दिखाया है आप लोगों को, लेकिन बहुत अच्छा लगता है। और ये देखिए हमारी छत पे गुलाब, छोटा सा पेड़ मेरा गुलाब का, और बहुत ही ज़्यादा ये गुलाब देता है, बस पूछिए मत। ये पहले से ही जब भी इस पे आते हैं तो इसी तरह से आते हैं। देखिए अभी भी कलियां इसके ऊपर हैं, देखिए। और सर्दी में जो नीचे का गुलाब है तो इतने फूल, कलियां बहुत आ रखी हैं, लेकिन फूल इतने खिल नहीं रहे हैं, धूप नहीं निकलती इसलिए। और वाइट पे भी नई नई कलियां, नए नए फूल, तो ये दोनों गुलाब तो बहुत ही अच्छे फूल दे रहे हैं। और उसके बाद अब मैं आ गई हूँ नीचे, यहाँ पे झाड़ू लगाने लगी हूँ। अंश ने बाइक बाहर निकाली थी, बाइक अंदर ही रहती है, ये तो आजकल गाड़ी लेके जा रहे हैं।
तो अभी अंश को कहीं जाना था बाहर तो बाइक निकाली है और बाइक फिर मिट्टी मिट्टी सी हो जाती है क्योंकि रोड हमारी कच्ची है बाहर तो मिट्टी हो जाती है और फिर शाम हो जाएगी तो यहाँ पे मैं झाड़ू लगाने लगी हूँ। हालाँकि झाड़ू वगैरह का काम सुबह हो जाता है, झाड़ू पोछा, लेकिन अब फिर से मिट्टी हो रही थी। तो एक बार फिर से झाड़ू लगा दूँगी। बहुत ज़्यादा नहीं सामने सामने ही थोड़ी सी झाड़ू लगा रही हूँ जहाँ पे बाइक से मिट्टी हो रखी थी तो वहीं पे मैं झाड़ू लगा दूँगी। और कपड़े फिर से धुल गए हैं तो अब अंदर जाके मैं कपड़े निकालूँगी। और अब ऊपर लेके नहीं जाऊँगी, नीचे ही कपड़े डाल दूँगी क्योंकि धूप जो है चली गई है। अब बहुत ज़्यादा धूप का टाइम नहीं रहा, बाकी के जो है कल सूख जाएँगे। और बस जैसे ही मैं अंदर गई, कपड़े निकालने ही वाली थी मशीन से, तभी अंश आ गया तो फिर मैं कुंडा खोलने के लिए नीचे आ गई हूँ मतलब बाहर आ गई हूँ, नीचे तो थी श्रेय इस टाइम ऊपर चला गया था। तो अब पीछे आ गई हूँ फिर से और कपड़े मैं सुखा दूँगी, यहीं पे ऊपर नहीं लेके जाऊँगी, धूप आप देख सकते हैं ऊपर चली गई है, बहुत ही थोड़ी सी धूप रह गई है क्योंकि अब साढ़े तीन का टाइम हो रहा है, साढ़े तीन से भी ज़्यादा ही हो रहे हैं, पौने चार का, तो इतना टाइम हो रहा है। तो बस यहीं पे मैं स्वेटर ही हैं, वूलन के कपड़े डाले थे, बहुत ज़्यादा नहीं थे, तो बस इन सबको मैं यहाँ पे डाल दूँगी। और ये स्वेटर जो आप ब्लू कलर का देख रहे हैं, ये मैंने ही बनाया था, श्रेय के लिए बनाया था दो तीन साल पहले, दो साल पहले बनाया था और एक साल ये श्रेय ने पहना है और इस साल अंश ने पहनना इसको शुरू कर दिया है। श्रेय को इसकी जो है थोड़ी सी लेंथ कम तो नहीं पड़ रही है, लेकिन अंश को अच्छा लग रहा था कि मम्मी मेरे लिए भी ऐसा बनाओ, तो मेरा अब इतना टाइम नहीं लगता कि इतना बड़ा स्वेटर मैं बना लूँ, बहुत ज़्यादा टाइम चाहिए होता है, बैठते हैं तभी स्वेटर कुछ दिखता है, हाँ कि हुआ है, और इतना टाइम मेरा मिलता नहीं है अब। तो बस अब मैंने इसको अंश को बोल दिया है कि चल अब इसको दोनों भाई मिलके पहन लो। और श्रेय को बोला था मैंने कपड़े उतार के लेके आने के लिए, तो श्रेय तो कपड़े ले आया है।
हाँ जी, तो अब चाय हमारी हो गई है, शाम का टाइम हो गया है, चार के भी सवा चार का टाइम हो गया है, तब तक चाय वगैरह ली मैंने और बस थोड़ा सा फ़ोन देखा दो मिनट के लिए, तो फिर मुझे कमेंट मिला कि आपने रज़ाई के कवर नहीं दिखाए। रज़ाई के कवर मैंने एक बार तो पहले वीडियो में दिखा दिए हैं और बार बार बोलती भी हूँ कि आप व्हाट्सएप पर आ जाइए, और मैंने व्हाट्सअप नंबर भी उनको दिया। कल की वीडियो पे भी यही कमेंट, आज की पे भी कि आपने रज़ाई के कवर नहीं दिखाए। और मैं ब्लॉग में इस तरह बार बार दिखाती नहीं हूँ, अच्छा नहीं लगता है, आप लोगों को भी अच्छा नहीं लगेगा कि मैं बार बार कुछ स्टॉक का ही दिखाती रहूँ। तो आज तो मैं दिखाई देती हूँ आपको कवर।
क्योंकि दो दिन हो गए हैं <laughs> उनको वेट करते हुए। तो अब मैं आपको रज़ाई के कवर दिखा देती हूँ कि कैसे हैं। हालाँकि मैंने दिखाया है, वैसे ही हैं, बस कलर डिज़ाइन अलग है। अगर आप व्हाट्सअप पर आए तो मैं आपको जो है पिक भेज दूँगी, जो भी कलर डिज़ाइन मेरे पास अवेलेबल है। जिनको जिनको भी भेज रही हूँ, बहुत अच्छे लग रहे हैं, बहुत पसंद आ रहे हैं। और साइज़ की बात करूँ, आप लोग साइज़ भी बोलते हो, साइज़ बताइए। साइज़ किसी ने भी मुझे अभी तक छोटा नहीं बोला और मैंने आपके सामने यूज़ किया है तो छोटा बिल्कुल भी नहीं है। तो चलिए पहले कवर ही दिखा देती हूँ। तो देखिए ये मेरे रज़ाई के कवर रखे हुए हैं यहाँ पे, इनकी और कहीं जगह नहीं है तो फ़िलहाल ये जो है दीवान पे ही रखे हुए हैं। और कलर डिज़ाइन मैं आपको दिखा दूँ, सब तो सेम रहने वाला है बिल्कुल मेरे वाले जैसा जो मैं यूज़ कर रही हूँ। इन्हीं में से एक मैंने किया है, एक कलर डिज़ाइन ये आएगा, देखिए ये वाला ये वाला आएगा और एक ये पर्पल है, इस तरह का इसके ऊपर प्रिंट है। ये लाइट कलर में है थोड़ा सा और एक और ये वाला है, ये वाला, तो एक ब्लैक भी है, देखिए एक ये ब्लैक वाला है, ये वाला। और ये तो मैंने कम से कम तीन को अभी तक भेज दिया है और सबको ये डिज़ाइन बहुत ही पसंद आया है। और ये पर्पल डिज़ाइन भी बहुत अच्छा है और ये भी, ये वाला नीचे जो ग्रे है इसका भी एक पैकिंग होके किसी के लिए भेजा है मैंने और एक उससे पहले भेजा था, तो ये कलर भी बहुत ही अच्छा है। एक ये है, तो इस तरह के कई सारे डिज़ाइन हैं इसमें। बहुत ज़्यादा डिज़ाइन नहीं है कि मैं बोलूँ हाँ बहुत ज़्यादा है, नहीं, पाँच से छः डिज़ाइन कलर आपको इसमें मिल जाएंगे। और बाकी जो रखे हुए हैं ये सिंगल के रखे हुए हैं नीचे, ये वाले स्टेप सेम रहने वाला है, डबल वाला ही, कलर डिज़ाइन अलग होंगे। तो इस तरह से आपको कवर मिल जाएंगे अगर आपको चाहिए। देखिए, और हाँ चलिए मैं यहाँ आई हूँ तो अपना जो है सूट आपको दिखा देती हूँ। मैंने अपने स्टॉक में से ही आपसे बोला था एक बार कि मैंने सूट सिलवाया है, तो देखिए तो देखिए ये वाला मैंने सूट सिलवाया है। और मैंने अपना जो है कॉलर वाला गला बनवाया है। सर्दी के सूटों का मैं कॉलर वाला ही बनवाती हूँ। और ये वाला सूट है जिस पे एम्ब्रॉयडरी थी, मैंने दिखाया था वीडियो में। तो ये येलो कलर का है, बहुत ही सुंदर सा मस्टर्ड कलर है। इसमें थोड़ा सा अलग आ रहा है, कलर लाइट आ रहा है, ये मस्टर्ड कलर है बहुत ही प्यारा सा। और पैटर्न इसका इस तरह से है, देखिए देखिए ऐसे सिलवाया मैंने ये। और फिटिंग जो है बहुत ही अच्छी है।
लेकिन अभी वॉश नहीं किया और पहन के दिखाऊँगी आपको बाद में। तो इस तरह से इसका बॉर्डर है और बैक साइड की बात करूँ, बैक साइड पे इसके हाफ़ ये लाइनिंग में डिज़ाइन आएगा और हाफ़ इस तरह से आएगा। तो बैक इसकी ऐसे रहने वाली है। मुझे बहुत ही मतलब पसंद था ये कलर और इसके कलर मेरे पास अवेलेबल है। अगर आप किसी को भी चाहिए, ये पश्मीना है और स्टोल इस कलर में है, इसका कंट्रास्ट में ग्रे सा है, वो मैंने अलग रख लिया है, वो पहले ही वॉश कर लिया था क्योंकि वो तो टेलर के पास नहीं गया। और मैंने बनवाया है इसका प्लाजो। देखिए, ये वाला मैंने इसका प्लाजो बनवाया है, मस्टर्ड, हल्का हल्का इसमें सेल्फ प्रिंट है, देखिए, ये वाला। और इस तरह से प्लेन प्लाजो बनवाया है, सिंपल ये वाला। और देखिए, अब मैं किचन में आई हूँ तो ये दिखा रही हूँ आपको, ये लहसुन था जो मैं ऊपर बैठ के छील रही थी ना तो ये मैंने छील लिया है और वॉश करके रख दिया है। अब थोड़ा सा ये सूख जाएगा, इसका पानी सूख ही गया है। चाय बनाने से पहले ही मैंने रख दिया था इसको धुल के। और फिर इसको एक एयर टाइट कंटेनर में, कांच का हो तो ज़्यादा बेटर है, उसमें मैं इसको भर के रख दूँगी। जैसे जैम वगैरह की डब्बी होती है ना छोटे वाली, तो उसमें मैं इसको भर के रख दूँगी। फिर ऐसा है बस प्याज प्याज छीलना रह जाता है तो लहसुन हमारा छिला हुआ मिलता है, बहुत ही ईजी काम हो जाता है। पेस्ट भी यूज़ कर लेती हूँ, लेकिन सर्दी में मैं फ्रेश आता है ना लहसुन, तो ये मोटे वाला है, बहुत ही मोटे वाला। तो यहाँ देखिए अंश बाबू आया है ब्लैक जैकेट में, जो कि बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है, इसमें हैंडसम लगता है मेरा बच्चा, <laughs> बहुत ही सुंदर सा। <laughs> ये जैकेट इसके ऊपर बहुत अच्छी लगती है मुझे। तो चलिए, अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो लाइक they दीजिएगा इसी बात पे, और फेसबुक पेज पे आप फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे आपको पिक्स मिल जाएंगी, वीडियो के लिंक मिल जाएंगे। जो भी मेरे वीडियो बनी हुई है फैब्रिक की, तो उनके लिंक भी लगभग मैं वहाँ पे डालती हूँ, और बाकी पिक्चर्स मिल जाएंगी सब चीज़ों की जो भी मैं स्टॉक रखती हूँ। तो चलिए मिलती हूँ कल आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.